नमस्कार, आप देख रहे हैं आपका अपना चैनल kelanchal times. मैं हूं आपके साथ मानसी त्यागी। आइए रुख करते हैं इस वक्त की ताजा खबर पर। BJP ने शुक्रवार यानी कि 16 फरवरी को दावा किया कि congress नेता राहुल गांधी और प्रियंका गांधी में दरार है। BJP की ओर से कहा गया कि उत्तर प्रदेश में congress सांसद राहुल गांधी की अगुवाई वाली भारत जोड़ो न्याय यात्रा में पार्टी की नेता प्रियंका गांधी इसी फूट की वजह से शामिल नहीं हुई हैं। congress नेता प्रियंका गांधी ने स्वास्थ्य समस्याओं का हवाला देते हुए उत्तर प्रदेश में भारत जोड़ो न्याय यात्रा में शामिल होने में असमर्थता जताई थी। congress नेता प्रियंका गांधी ने कहा कि वो बीमारी के कारण अस्पताल में भर्ती हैं और ठीक होने की यात्रा में शामिल होंगी। उन्होंने एक्स यानी कि ट्विटर पर पोस्ट करते हुए कहा कि मैं आज यूपी में भारत जोड़ो न्याय यात्रा की प्रतीक्षा कर रही थी, लेकिन तबीयत खराब होने की वजह से मुझे अस्पताल में भर्ती होना पड़ा। जैसे ही मैं ठीक हो जाऊंगी, मैं यात्रा में शामिल हो जाऊंगी। प्रियंका गांधी ने कहा, यूपी में मेरे सहयोगियों जिन्होंने इस यात्रा की व्यवस्था करने को लेकर कड़ी मेहनत की और मेरे भाई राहुल गांधी की चंदौली पहुंचने पर शुभकामनाएं। इस बीच BJP IT cell के प्रमुख amitmalviya ने राहुल गांधी और प्रियंका गांधी के बीच दरार पड़ने की बात कह दी है। amitmalviya ने कहा, हर किसी को अपने स्वास्थ्य का ध्यान रखना चाहिए। जब ये यात्रा शुरू हुई तब से प्रियंका गांधी वहां से गायब हैं और आज जब राहुल की यात्रा उत्तर प्रदेश पहुंची तब भी प्रियंका वहां नहीं होंगी। उन्होंने दावा किया कि पार्टी में वर्चस्व को लेकर भाई और बहन यानी कि राहुल गांधी और प्रियंका गांधी के बीच यह फूट अब जग जाहिर हो चुकी है। congress के पूर्व अध्यक्ष राहुल गांधी मणिपुर से मुंबई तक भारत जोड़ो न्याय यात्रा का नेतृत्व कर रहे हैं। शुक्रवार शाम को भारत जोड़ो न्याय यात्रा उत्तर प्रदेश में एंट्री करी। राहुल गांधी और congress अध्यक्ष मल्लिकार्जुन खड़गे ने गुरुवार यानी कि 15 फरवरी को bihar के औरंगाबाद में एक मेगा रैली की को संबोधित किया था। आपको बता दें कि congress के पूर्व अध्यक्ष राहुल गांधी की अगुवाई में मणिपुर से यह यात्रा पिछले महीने 14 जनवरी को शुरू हुई थी और पहले से तय कार्यक्रम के मुताबिक इसका समापन 20 या 21 मार्च को मुंबई में होना है। हालांकि पार्टी सूत्रों का कहना है कि यात्रा का समापन मुंबई में मार्च महीने के पहले पखवाड़े में ही हो सकता है। ये यात्रा शुक्रवार शाम उत्तर प्रदेश में दाखिल हुई, जो 16 से 21 फरवरी तक पूर्वी उत्तर प्रदेश के कुछ जिलों और फिर रायबरेली और अमेठी से गुजरेगी। इसके बाद 22 और 23 फरवरी की यात्रा के लिए विश्राम के दिन है और 24-25 को पश्चिमी उत्तर प्रदेश में यात्रा फिर से शुरू हो जाएगी। ऐसी तमाम बड़ी खबरों से जुड़े रहने के लिए देखते रहिए आपका अपना चैनल kelanchal times.